आके लगी है गोली, इसके वे सिले पे जग रखा था, उसमें गोली आके, वो तो लड़की एक साइड हो गई, नहीं उसमें ही लगती।
तो ये जा रहे वापस तो फिर वहाँ से लड़ाई बाज गई। फिर यहाँ मस्जिद पे जब ये मुसलमानों ने घेरे हैं,
बोले अल्लाह अकबर के नारे बोले उनने ऐसे अल्लाह अकबर।
नारे लगा के पत्थर।
हाँ हाँ, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर का ये पांच बार
छोड़ छोड़ के नहीं। फिर पुलिस के भी उनने गिड़ पत्थर मारे हैं फेंक फेंक के, पुलिस के मारे हैं उनने गिड़ पत्थर।
पुलिस वालों के ऊपर भी पत्थर।
हाँ हाँ,
आके दुबके हैं जब जाके अपनी जान बचाई है।
कौन से घर में?
ये रहा सामने, हाँ हाँ, उसमें, हाँ उसमें सारे सारा कुनबा, सारा परिवार उसमें ही था।
वो जो टीन का पड़ा हुआ है वो। उसमें कितने लोग मौजूद थे वहाँ? तो इस समय मैं Nuh में मौजूद हूँ और ये वही बस्ती है जिनके पास से ये गोलीबारी की आवाज़ें आ रही थी। स्थानीय निवासी हमारे साथ मौजूद हैं और ये पीछे पहाड़ी है और यहाँ यहीं पर मंदिर है। आइए इन लोगों से बातचीत कर लेते हैं। क्या नाम हो गया आपका?
रेखा जी।
रेखा जी, आप यहीं के रहने वाली हैं?
हाँ जी।
अच्छा, कल क्या हुआ है? अचानक से गोली शुरू हो गई, गाड़ियों में आग लगा दी।
यात्रा करण आई है बजरंग दल वाले, तो ये जा रहे वापस तो फिर वहाँ से लड़ाई बाज गई। फिर यहाँ मस्जिद पे जब ये मुसलमानों ने घेरे हैं, तो जब ये आग लगाता है गाड़ी में, जब ये हमारे यहाँ आके दुबके हैं जी।
हाँ।
फिर यहाँ से परली तरफ से जब मुसलमान आए, जब गोली चलाई, गाड़ी जलाई है। फिर हम देख रहे सामने से, तो चेहरा दुबका रखा अपने सारा। हाँ, पिछान नहीं हुई जी हम पे।
तो पहचान नहीं हुई।
हाँ। तो जब वहाँ से आ रहे हैं ना, भाग रहे तो बजरंग दल वाला हम बोले मन की यहीं तो भाग जाओ। फिर यहाँ भी हमारे घरन को ऊपर के वार करे।
अच्छा, कहाँ यहाँ से हुई या पहाड़ियों पे से फायरिंग हो रही थी?
यहाँ से बाजरे में साइड में। हाँ, बाद में बाद में चढ़े यहाँ से बाजरे में से
जी। क्या अम्मा?
जैसे यहाँ से फायरिंग शुरू हुई है तो जैसे बजरंग दल वाले वापस मंदिर गए ना, पाँच हजार आदमी, तो फिर ऐसे घूम गए हैं ये। फिर इन्हें मंदिर पे चढ़ाई करी है, एक मंदिर के पीछे खत्म कर दियो बिल्कुल ही, गोली मारी है वाकई। तो ऐसे ही चालू होता रहो अयू अयू।
अच्छा, यहाँ से बाजरे में जो गोलीबारी हुई उसके बाद से वो मंदिर पर चले गए।
हाँ, फिर ऐसे पुर गए पूरे पहाड़ में।
हाँ। ज्यादा खतरा हो हमको। जब वो बेचारा फिर मंदिर पे भाग गया, तुम भी भाग जाओ यहाँ से। फिर हम जैसे बच्चे ने लेकर भीतर अंदर चले गए। फिर हम जब पुलिस आ गई है, बहुत देर में पुलिस आई, जब जाके भगे हैं वे छोड़ छोड़ के नहीं। फिर पुलिस के भी उनने गिड़ पत्थर मारे हैं फेंक फेंक के, पुलिस के मारे हैं उनने गिड़ पत्थर।
पुलिस वालों के ऊपर भी पत्थर।
हाँ हाँ, फिर उनने फायरिंग करे हैं पुलिस वालों ने, जब जाके वे रुके हैं, जब पर को भाग।
के नारे बोले अल्लाह अकबर के नारे बोले उनने ऐसे अल्लाह अकबर।
नारे लगा के पत्थर।
हाँ हाँ, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर का ये पांच बार। और पुलिस पे पथराव करो है और बजरंग दल पे गोली चली है और अल्लाह अकबर अल्लाह कहते गए हैं। जो या
बोले अक भाई तुम यहाँ से भाग जाओ, हम हमारे गैल आ जाओ मंदिर पे। मंदिर पे कहाँ जाओ, मंदिर पे भी ऊपर से फायरिंग हो रही, कहाँ जाओ अपने बच्चे ने लेके। फिर यहीं दुबका पर को जाके नहीं बच्चा ने लेके, बच्चे सारे डरे हुए थे, छोटे छोटे बच्चे हमारे साथ, तो ज़्यादा डरे हुए थे वे बच्चे।
मतलब डरे हुए थे बच्चे, फिर आप अंदर अपने घरों में चले गए।
हाँ हाँ।
आपको कोई आपका तो नुकसान नहीं किया उन लोगों ने कुछ ऐसा?
नहीं जी, हमारे वहाँ पे भैंस बंध रही, वहाँ पे गोली आके पड़ी, ले गए मीडिया वाले वो गोली भी।
हम्म जी। अच्छा अम्मा ये बताइए, कुछ लोग कहते हैं कि बजरंग दल वाले हिंसा करते हैं, लेकिन कल की घटना देखने के बाद आपको क्या लगता है हिंसा किसने शुरू की?
भाई जो बात ये लेडीज कह रही है वो हमारी सबकी एक ही बात है, हम कोई दूसरी राय तो बात नहीं करेंगे।
हाँ
जो ये बे-, यू बहन हमारी कह रही है वो सच है।
सच है।
हाँ सच है।
हम्म हम्म मतलब क्या हुआ था मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, आपने क्या देखा?
हाँ
कुछ मान लो, मान लो आप पीछे
जो इसने देखा वही हमने देखा, हम एक परिवार से हम इकट्ठे हैं सारे इकट्ठे।
हाँ अच्छा, आप कहाँ मौजूद थी उस समय, किस जगह मौजूद?
हाँ, हम घर में ये, ये हमारे पर एक है ये घर पहाड़ के पर एक वहाँ।
कह रहा हम तो हमको सरकार कोई व्यवस्था करे जो हम यहाँ से निकले, इनके मेवन के बीच में से निकले, हमको जग जिग जमीन दिवा कहीं, हम तो यहाँ रहना नहीं चाहते।
हाँ
मतलब डर इतना आ गया अच्छा, निकलना क्यों है, कहाँ कहाँ जाएंगे फिर, ऐसा ही लोग पूछेंगे, कहाँ कहाँ तक भागेंगे आप?
हाँ डर इत हम तो Mewat में से भागेंगे, हम तो सहायता करो हमारी कुछ, हम तो यहाँ रहना ही नहीं चाहते अब।
हम्म Mewat में रहना नहीं चाहते हैं, मतलब उन्होंने उन्होंने इतना डर आपके अंदर भर दिया है कि आप रहना नहीं
हाँ जी, कि अब हम तो अप, अपनी उम्र पार कर जाएंगे तो हमारे बच्चे कैसे रहेंगे यहाँ पे, हमारे बच्चे कैसे रहेंगे, हम तो अपनी उम्र पार कर जाएंगे।
हम्म
हाँ तो हम कैसे रहेंगे यहाँ पे।
वो हमें समझ के चलते भाई भाईचारे के वजह तो हमारे घरन घरन में कर गोली नहीं बरसाते समय।
कहते
हाँ हाँ अब भाई तुम तो एक घा को हट जाओ।
हम्म
हाँ
अच्छा क्या लगता है, मतलब आप कह रही हैं अगर वो हमें भाई समझते, भाईचारा समझते तो गोलियां ना चलती,
ना चलती। हाँ
लेकिन कल तो, तो ऐसे कि भाईचारा ही है, भाईचारा हम निभाते हैं।
हाँ तो हमने कल देख लिया, पूरी जिंदगी में हमने कल देखा है, देख लिया हमने।
कल भाईचारा देख लिया मतलब।
हम भाईचारे बना के पहले से रखते थे।
हाँ।
हाँ हम्म मतलब बच्चे, अच्छा मतलब कल भाईचारा आपने देख लिया।
दो बताई गुड़िया। हाँ।
हाँ अच्छा इधर बच्चे, क्या नाम हो गया आपका ये बताइए?
अंकुश।
अंकुश, कल यहीं मौजूद थे आप, क्या देखा मतलब आपने कल जो हुआ?
हाँ। <laughs> बिंदु।
हम्म चलो हंसो नहीं अम्मा, आप बताइए। हाँ
डर रहा ऐसे जैसे वो बोल रही है ऐसे बोल रही, सबकी एक लाइन हमारी, सबकी आगे अलग अलग लाइन ना है हमारी।
हाँ हाँ हम्म लेकिन आपने क्या देखा, आप कहाँ थी उस समय? अंदर बैठी थी, कमरे में थी, कहाँ थी?
वहाँ बैठा हम वहाँ कमरा पर है।
कमरे में थे।
हाँ सारा सारे परिवार हमारे भेड़ा वहाँ चला गया हम परली लौट को, इनने छोड़ गया हम घर ने कतई हम।
हाँ हम्म हाँ अच्छा ये घर छोड़ के आप पीछे चले गए थे।
हाँ वहाँ चला गया, चल हम बतावें जहाँ हम दुबका चलो
हाँ कहाँ रुके थे आप? हाँ अच्छा ये पूरा है, ये पहाड़ी का।
आ जा, हाँ चल जहाँ हम दुबका बताएंगे हम।
हाँ हाँ क्या क्या?
जहाँ जहाँ हम डूब के वहाँ बता देंगे।
चलिए हमें ये वहाँ ले चल रहे हैं जहाँ कल ये छुपक गए थे। कहाँ? आगे थे। अच्छा ये बताइए पहाड़ियों पर कैसे पहुँचे वो लोग फिर?
पहाड़ियों पे यहाँ से चढ़े हैं ये यहाँ के फायरिंग करी है उनने। हाँ।
यहाँ फायरिंग हुई है ये सब जगह?
ये फायरिंग करी है कल नू लगा ले बहुत गोली चली है।
हाँ।
हमारे यहाँ तक गोलियाँ आके पड़ी है।
अच्छा यहाँ तक गोलियाँ चल रही थी कल।
हाँ।
तो ये हाँ क्या कह रही थी ये बताइए?
घर में जाके डूबके हैं जब जाके अपनी जान बचाई है।
कौन से घर में?
ये रहा सामने।
वो जो टीन का पड़ा हुआ है वो घर बना हुआ है एक कमरा उसमें कितने लोग मौजूद थे वहाँ?
हाँ हाँ उसमें हाँ। उसमें सारे सारा कुनबा सारा परिवार उसमें ही था।
हमारे सारे परिवार
हाँ।
हाँ ढोर बछड़ू तो यहाँ बाँध दिए हमने जब गोली चली ना परली साइड तो हम भैंस यहीं ले आए परली साइड की है यहीं बाँध दी।
हाँ जी। हाँ।
अगर भैंस वहाँ होती तो भैंस में ही गोली लगती।
हम्म।
हाँ।
मतलब अभी भी डर लग रहा है आपको डर का माहौल।
अभी भी डर है बहुत डर है अभी भी अभी इनका कोई भरोसा नहीं है कभी भी अटैक कर सकते हैं।
बात बताओ पुलिस आज है कल ना है परसों ना है तो हमने हमारा रखवाली कौन करेगा? हमें तो बहुत डर लग रहा है।
हम्म। अच्छा आप कितने साल से यहाँ रह रहे हैं?
बताइए और कितने साल हो?
कितने साल हो गए आपको यहाँ रहते हुए?
यहाँ तो पचास साल हो गए।
पचास साल से इसी जगह मौजूद हैं।
हाँ पचास साठ साल हो गए हमारे बड़े बूढ़े यहीं पहले ही आ गए वहाँ हमारे बूढ़ा बैठो।
अच्छा ये बताइए तो मतलब आप यहाँ से जाना चाहते हैं उनके डर के मारो कि यहाँ से कहीं और भेज दिया जाए।
हाँ हाँ या Mewat में डर लग रहा हो अब हमें हमारे बच्चे वहाँ स्कूल जावे हैं तो कभी भी कुछ भी कर सके हैं ये।
अच्छा कहाँ? हाँ हाँ।
हमें अब हाँ।
बालक ने घेर के मार सके मुसलमान।
क्या क्या अम्मा?
हमारे बच्चे जावे Nuh स्कूल में तो रास्ता में भी घेर के मार सके।
हाँ हाँ। जी।
हैं? हम जाएँगे हमारे बालक स्कूल गए तो बालक ने हमारा वहाँ भी घेर सके।
हम्म
तो हमने यह बात की दहशत है।
हम्म। मतलब डर है इस बात का कि कहीं बच्चों के साथ कुछ अनहोनी ना हो जाए मतलब।
हाँ जी डर है हम तो। ये ये छोड़
छोटे छोटे बच्चे ये बच्चा है हमारा ये स्कूल जाता है हैं अब मान ले इन बच्चों के साथ कुछ कर दे तो हम कहाँ जाएँ हैं?
हाँ। जी।
तो इसीलिए हमें तो बहुत डर लग रहा है कल के हाथ से देख के हमारे बच्चे डरे पड़े और नु कह रहे मम्मी अब हमें यहाँ रहना ही नहीं है यहाँ तो बहुत गोली चले हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ।
क्या क्या?
हिंदू उनकी बस्ती में।
अच्छा हिंदुओं की बस्ती में बसना चाह रहे हैं।
हाँ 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 यहाँ इन मुसलमानों में से निकालो।
ये मुसलमान कभी
हम्म। मतलब फिर Mewat छोड़ने को तैयार है आप?
हाँ जी हाँ।
हाँ तैयार है। तैयार है हम।
Mewat छोड़ने के लिए
हाँ।
हाँ तैयार है जी हम बिल्कुल।
अच्छा यहाँ क्यों नहीं रुकना चाहते हैं मतलब?
हम डर बढ़ गो।
हम्म।
हाँ डर बढ़
घर इन्हें मार देंगे मुसलमान तो हम कहाँ जाएँगे फिर बच्चे लेके।
हम्म।
हमारे छोटी सी दुकान ही वो भी तोड़ दी जला दी सारा कुछ कर दिया बहुत मारो घर गिरा दिया तोड़ दी और मारो बहुत नुकसान करा बर्तन भी फोड़ दिए बर्तन गोली ते।
मतलब आपकी दुकान भी तोड़ दी। हम्म।
इसके जग में गोली आके लगी है गोली इसके वे सिले पे जग रखा था उसमें गोली आके वो तो लड़की एक साइड हो गई नहीं उसमें ही लगती गोली। हाँ किवाड़ बंद करने बाहर निकली वो देखे तो गोली चली है और गोली जग में टकरा के नीचे गिर गई है।
हम्म।
हाँ यही है।
और अभी भी हमें डर को माहौल है, रात में हमें नींद ही नहीं आती, हम पहरो लगाते हैं रात दिन, क्यों कभी हमारे बच्चे इनके साथ कुछ अनहोनी कर दें। हाँ चढ़ रहे हैं अभी तो पहाड़ में, वे जो चढ़ रहे हैं जिन्हें हंगामा करो, बहुत डर महसूस है रो हमें। हाँ डर है।
मतलब डर है। हाँ क्या?
जहाँ बकरी चल रही है उधर पे बैठे हैं पहाड़ी पर।
अच्छा वो जो पहाड़ी उधर नजर आ रही है वो,
हाँ वो पहाड़ी पे उधर बैठे हैं सारे। रोटी जा रही है वहीं, खाना सारा जा रहा है, खाट जा रही है, लत्ता जा रहे हैं, वहीं पे बैठे हैं सारे।
हाँ मतलब वहीं रहते हैं।
कभी भी हमला कर सके, कलते चढ़े पड़े कलते कलते।
हाँ कल से वही है।
हाँ
अच्छा ये पहली बार हुआ है, मतलब ये जो हुआ है।
पहली बार हुआ ये
अच्छा डर का माहौल क्या पहले से ही था या कल की घटना देखने के बाद?
भाई। हमारे तो ऐसा घबराहट लगो, हमें तो पानी पिया पिया के होश करा, बहुत जोर की डर लगा।
हाँ हम्म
हाँ बेहोश होगी भाई मैं तो।
कल बेहोश हो गई थी आप?
हाँ बेहोश होगी मैं तो, सुधी ना है।
हम्म हम्म
हाँ फिर जन पता ना क्या हुआ क्या ना हुआ, फिर ही नहीं पता।
क्या कह रही थी आप, बेहोश हो गई थी ये?
ये बेहोश हो गई, फिर इसे नींबू पानी पिलाया है, जब जाके होश में आई है। यहीं इसी घर में नींबू पानी बनाया है, जब इसे पिलाया जब होश में आई।
हम्म
इसका बीपी बिल्कुल डाउन हो गया।
एक ही उरी उसे हार्ट अटैक की बीमारी होगी देखो खड़ी।
हाँ अब ये बीमार हो गई, इस अब मेडिकल में गई है ये सुबह, जब जाके इलाज हुआ है इसका।
हाँ
हाँ ये ये रोवे जितनी थोड़ी इतनी बुरी दहशत बैठी है, इसको बुखार चढ़ गया जब ही। अब अब डॉक्टर कैसे आई अभी?
हम्म
हाँ
तीन मिनट तक गोली चली, तीन तीन मिनट तक गोली चली खूब ना, वे छर्रा है।
डेढ़ घंटा गोली चली है।
हाँ वे तो पुलिस के तीन मिनट तक तो चली चली।
अच्छा घर में आ, हाँ?
हाँ यहाँ हमारे यहाँ बाजरे में यू बाजरा रहे हो और वे यहाँ यहाँ।
या खेत में गोली चली है, यहाँ खड़े हैं, डांटे लगा रखे हैं सबन ने, और कम से कम चार पांच आदमी इस बाजरे में खड़े, और जब फोर्स आई है जब भगे हुए छोड़ छोड़ के या टीले पे, टीले पे से फिर वो पहाड़ी में चढ़ गए।
हाँ हम्म जी हम्म तो ये देख सकते हैं ये
हाँ सारा पहाड़, फिर वे पहाड़ घेर लिया, फिर वे ऐसे चले हैं और पीछे से उन्हें फायरिंग करी है, मंदिर पे गोली आके पड़ी है, मंदिर पे, फिर मंदिर पे गोली लगी है कुछ बंदों के।
हम्म तो आप देख सकते हैं हमारे कैमरे से जो सच्चाई आपको नजर आ रही होगी, ये वही बाजरा है जहां से वो हिंसा करने वाले लोग इसमें छिपे थे और ये इसके आसपास के ये घर हैं जो फिलहाल अभी डरे हुए हैं। इनका कहना है कि हमें यहाँ से निकाल दो, हमें कहीं और भेज दीजिए। ये बाजरा है और कह रहे हैं कि यहाँ से गोली चलाने के बाद वो इस टीले पे गए, फिर टीले के बाद उस पहाड़ी पे चढ़े और पहाड़ी पे चढ़ने के बाद यहाँ मंदिर के पीछे गए, फिर उसके बाद वो वहाँ से मंदिर पर फायरिंग की गई। फिलहाल यहाँ छोटे-छोटे बच्चे हैं जो इस समय इनकी चिंता ये है कि जब ये Nuh में पढ़ने जाते हैं कल के दिन को कुछ भी बड़ी घटना हो सकती है। इनके ये अपने बच्चों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए ये चाहते हैं कि सरकार इनको सुरक्षा दे, सरकार कहीं और इनको बसाए, क्योंकि इनको डर है कि यहाँ पर कल के दिन को भी कोई घटना हो सकती है। छोटे-छोटे बच्चे आपको नजर आ रहे होंगे, देख सकते हैं ये छोटे-छोटे बच्चे हैं, पढ़ने जाते हैं। एक अम्मा भी बता रही थी कि उनकी दुकान को भी, अ, लूट लिया गया, उनकी दुकान में भी तोड़फोड़ की गई, सारा स-, सामान, अ, उनका लूट लिया गया। अगर मैं एक बार बच्चों से बातचीत कर लूं, क्या नाम हो गया आपका?
मयंक।
मयंक।
यहीं रहते हैं आप?
हाँ।
कल क्या हुआ कुछ पता? अ, यहीं थे या कहीं बाहर गए हुए थे आप?
यहीं।
यहीं थे। बता सकते हैं कुछ कल अगर याद हो तो कल क्या हुआ था?
वो कट्टा बंदूक से गोली मार रहे थे।
हम्म, कट्टा बंदूक से गोली मार रहे थे।
हम्म,
कहाँ थे वो लोग? कहाँ?
वहाँ पहाड़ी में।
पहाड़ी में थे वो लोग।
हाँ।
पढ़ने जाते हैं आप?
हाँ।
आज नहीं गए। अच्छा, क्या लगता है कि डर है किसी बात का?
हाँ।
डर है। आप उस समय कहाँ थे? आ, खेल रहे थे, क्या कर रहे थे आप, या पढ़ाई कर रहे थे?
वो खेल रहे थे।
खेल रहे थे सभी बस। फिर आपको लगा कि क्या हुआ अचानक से? हम्म, तो देख सकते हैं अभी बच्चे, आप अगर आप बता सकते हैं क्या नाम हो गया आपका?
लक्ष्य।
लक्ष्य। आप कहाँ थे कल उस समय?
इसी यहीं पे।
यहीं थे, खेल रहे थे आप भी?
यहाँ घर में बैठे पड़े थे।
और अच्छा, लेटे हुए थे। तो कल क्या हुआ कुछ बता सकते हैं? गो, गोली की गोलियां चली थी
गोली गोलियाँ चली थी घरों के ऊपर कर।
हम्म
गो पहाड़ों में से गोलियाँ चली थी और यहाँ टीले पे से गोलियाँ चली थी और बाजरे में घुस के गोलियाँ चली थी और गाड़ियाँ फूकी थी वहाँ वहाँ से लाइन पतार से यहाँ तक हमारे घर तक।
हम्म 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 हम्म
और।
हम्म मतलब ये ग- जो है बाजरे में गोलियां चली, इनका ये कहना है। फिलहाल अभी ज़्यादा हम इसलिए बात नहीं कर रहे, थोड़ा डर से रहे हैं बच्चे और ये पूरा परिवार है सहमा हुआ इस समय है, क्योंकि इन्होंने जो घटना कल हुई वो अपनी आंखों के सामने वो होते हुए देखा है। ये घर हैं, ये तीन चार घर आपको नज़र आ रहे होंगे, यहाँ पर ये अपना रहना सहना करते हैं, अपना काम धाम करते हैं और उन्हीं के बराबर में ये बाजरा है जहाँ पर कल अ, जहाँ में जहाँ खड़े होकर अ, गोलियां चला रहे थे। उसके बाद से पुलिस आई, फिर वहाँ उधर पहाड़ों में जाके छिपे, फिर पहाड़ी पहाड़ी होते हुए वो मंदिर के पीछे गए और वहाँ से फायरिंग की गई। तो इस समय मैं Nuh में मौजूद हूँ और ये वही इलाका है जहाँ पर Shobha Yatra आ रही थी। जलाभिषेक करने के लिए शिव भक्त यहाँ आ रहे थे और ये पूरा उन्हीं के घर के पास यहाँ पीछे मंदिर है, पहाड़ी इधर आपको नजर आ रही होंगी। इन्होंने इनसे जानने की कोशिश की, इन्होंने बताया कि कल क्या हुआ, इनके आंखों देखी ये सारी घटना थी। आप क्या सोचते हैं इस बारे में वो जरूर बताएं। धन्यवाद।